गूँँँ तो दो स्टुदेंट्सुडएव। तो नमबर 17 डाइवर्सटी ओफ क्लास 6 दिश्व क्लास का चैप्टर ये आपका डाइवर्सटी तो फ़र्स्ट फॉइस डाइवर्सटी डाइवर्सटी है क्या डाइवर्सटी का अगर लिटरल मीन देखें, डायक्ली अगर मीन देखा जाए, तो डायवर्शिटी का मीन होता है, विभिन ताए, मीन्स अलग-अलग, एक परसन, दूसरे परसन से, टोटली डिफरेंट है, एक्जाम्पल के लिए, एक परसन, क्या पहन रहा है, तो दूसरा परसन, उससे कुछ में रहेगा, तो यह जो human beings में, जो विभिनताएं हैं, डिफरेंस हैं, उन्हें ही diversity का नेम दिया गया है, तो डायवर्शिटी, अब इस चेप्टर में, डायवर्शिटी किसे बोलते हैं, फिर डायवर्शिटी के साथ साथ unity, unity means एक्टा, अलग-अलग होते हुए भी, सब अ डियार, लिवड टुगेदर वो साथ में रहते हैं, तो यह है unity, आगेश चेप्टर में है, डायवर्शिटी के रिजशिटी के रिजशिटी के किया हैं, तो फिर्स्ट अफ अल देखिए, meaning of diversity, differences in human beings are based on the culture they belong to and language they speak human beings की अगर बात की जाए so human beings जो मानव है उनमें क्या है बहुत सारे differences देखने को मिलेंगे for example culture सबका culture क्या है एक दूसरे से different है culture रहन सहन कैसे रहते है culture जो है वो क्या है is different from one to another एक से दूसरे का जो culture की बात करें तो क्या है different है and language they speak जो language बोलते हैं वो भी क्या है different है for example अगर बात करें राजस्तान की तो यहाँ पे राजस्तानी language use की जाती है in Punjab, Punjabi language is used and in Northern India Kashmir, Kashmiri language in Tamil Nadu, Tamil language and many others तो बहुत सारी ऐसी language है जो हर एक परसन अपने area के according speak करेगा तो जो यह major differences है culture के differences है जिसमें की कपड़े पहनना है wearing the cloths, eating habits उसके लाबा speak, जो language speak करते है तो जो भी यह differences है वो ही क्या है diversity है तो differences in human beings human beings में क्या है differences है are based on based है किस पर based है culture पर जिसको वो belong करते है और language जो वो बोलते है तो यही क्या है diversity है अब आगे देखिए many people around us come from different religions like Hindu, Muslims, Sikh, Jain अब आपने देखा होगा कहीं और तो नहीं लेकिन class की ही बात कर लेते हैं in your class there are many students आपकी class में बहुत सारे students है but they are not of same religion लेकिन वो क्या है same religion के कोई भी नहीं है कुछ Hindus, Muslims, Sikh, Christian सब अलग अलग है ठीक है ना तो many people बहुत सारे जो लोग हैं आते हैं come from different religion अलग अलग religion से आते हैं and they speak different language और अलग अलग क्या करते हैं language speak करते हैं like Bengali, Marathi, Gujarati, Punjabi, Urdu, Rajasthani, etc this is diversity समझ में आया कि अलग अलग जो person से human beings क्या है differences human beings are different from each other on the best of they speak जो language जो speak कर रहे हैं उसके according हो गया on their culture उनका culture तो वो अलग अलग लेंग्वेज बोल रहे हैं अलग उनके habits हैं तो यह जो एक दूसरे की जो difference है यह वही क्या है diversity है okay next है point आपका unity अभी मैंने बताया था आपकी क्लास में there are many students बहुत सारे students है सब क्या है अलग अलग सब का eating habit अलग है सब अलग अलग how to speak सब अलग अलग बोलते हैं how to eat how to live सब अलग अलग तरीके से रहते हैं but फिर भी अगर आपका कोई competition होता है जिसे कोई debate है class 6th section A class 6th section B दोनों में अगर कोई competition हो रहा है तो 6 का जो A section है वो सब क्या हो जाएंगे unite एक साथ हो जाएंगे तो जो भी आपमे differences है आप सब अलग language बोलते हैं सब के घर अलग तरीके के बने हुए है सब आप अलग कपड़े पहनते हैं आपके parents ने जो आपको सिखा है या आपने अपने parents से जो सिखा है तो जो भी differences है उनको side में करते हुए आप सब एक साथ रहके work करते हैं तो यही क्या है unity है the students or human being from different background but they lived together with each other this is unity means human beings क्या है सब अलग अलग background से है बट फिर भी वो क्या करते हैं एक साथ में रहते हैं और इसे ही क्या बोला है unity बोला गया है अब आते हैं इसके reasons अब क्या कारण है reasons क्या है diversity होने की वेशे तो मैंने आपको बता दिया है अलग तरीके के कपड़े पहनना जो eating habit है वो अलग यह अलग जो major reasons की बात करें मोख्य जो कारण है उनकी अगर बात करें तो देखिए first is tradition and trend tradition and trend तो सब के tradition अलग है tradition रहने का तरीका सब के trend कपड़े पहनने का हो कुछ भी हो रहने का तरीका सब के क्या है अलग है difference is many things like how to live, how to eat कैसे रहते हैं, क्या करते हैं, क्या खाते हैं तो first reason क्या है आपका first है tradition and trend सब के tradition और सब के trends है different from each other second point is regional requirements regional requirements regional region होता है area for example हम राजस्तान में रहते हैं तो हमारे reason क्या है राजस्तान, फिर सीकर की अगर बात करें तो राजस्तान में भी सीकर में तो हमारे reason क्या हो गया शेखावाटी reason या सीकर reason तो अब regional requirements for example अगर नोर्थ और कश्मीर में जाएंगे नोर्थ में जाते हैं कश्मीर में तो कश्मीर में हम देखते हैं कि बहुत सारे आपको देखने को मिलेंगे लोग जो अलग टाइप के कपड़े पहनते हैं क्योंकि वहाँ पे क्या है बर्फ है आइस तो सर्दी रहती है ज़्यादा जो temperature है low रहता है तो वो कपड़े वैसे ही पहनते हैं अगर हम थोड़ा सा नौर्थ में या साउथन जो coastal एरियाज है वहाँ जाते हैं तो वहाँ के लोग बारिश ज़्यादा होने के वज़े से जो कपड़े पहनते हैं वो नी हाइट्स तक के कपड़े पहनते हैं तो tradition सब के अलग हैं उसके बाद में regional कुछ differences है जैसे उनको रिजिन में requirement है वैसा वो पहनेंगे वैसा वो खाएंगे next is food habit food habit की बात करते हैं अलग-अलग एरिया में सब अलग-अलग food eat करते हैं जैसे बंगाल, आंधरपरदेश, तमिलनाडू mostly rice eaters आंधरपरदेश, तमिलनाडू, बंगाल महाँ पे rice जो है ज़्यादा ग्रो किया जता है तो वहाँ के लोग ज़्यादा rice eat करते हैं रजस्तान की बात करें तो rice ज़्यादा नहीं होता है बट बाजरा बाजरा जो barely बाजरा बहुत ज़्यादा ग्रो किया जता है तो रजस्तान में बाजरा जो है mostly eaten food है पंजाब की बात करें तो wheat grew more तो पंजाब में क्या है wheat बहुत ज़्यादा ग्रो होता है तो वहाँ पे लोग क्या खाते हैं चपाती या आटा बोल सकते हैं खाते हैं आटे की चपाती खाते हैं तो यह क्या है food habits की सबकी difference है next is religious beliefs religious religion भार्मिक जो माननेता हैं धरम को मानते हैं तो उनकी बात करें different people believes in different forms of God अलग अलग लोग different people क्या करते हैं believe करते हैं different forms of God God के अलग अलग forms में वो believe करते हैं example के लिए अगर बात करें तो हिंदू जो है वो temple में जाएंगे मंदिर में जाएंगे muslim जाएंगे mosque में Sikh जाएंगे गुरु द्वाराज में और उनके जो pattern है prayer करने के सबके अलग है as you know आपको पता है अच्छे से कि हिंदू अगर मंदिर जाते हैं अगर muslim मस्जिद में जाते हैं तो वहाँ पे नमाज पढ़ के आते हैं तो सबका क्या है prayer करने का pattern भी अलग अलग है तो यह जो chapter है आपका studying for inter diversity की definition उसके बाद में unity की definition फिर reasons तो कुछ origins है जो कि आपको next class में बताए जाएंगे I hope समझ में आया होगा और समझने की और कोशिश करना Thank you